हेलो गाइस, आप कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे।
Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ सोयाबीन की बहुत ही टेस्टी और जल्दी बनने वाली recipe. ये पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिए मैंने ये कैसे बनाई है Friends. तो आइए, सबसे पहले मैंने 1 katori सोयाबीन ले लिया था और इसको हमने बॉईल कर लिया था। और बॉईल करते समय मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया था Friends. और इस तरीके इसको हमें बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, सिर्फ इतना कि ये इस तरीके से दबने लगे। अगर आप ज़्यादा बॉईल कर देंगे तो ये सारे टूट जाएंगे। और इस तरीके से हम इसको दबा दबा कर Friends इसका सारा पानी निकाल देंगे। अब हम इसको मैरिनेट करेंगे Friends. तो सबसे पहले मैंने इसमें मिर्ची ऐड की थी, आधी चम्मच हल्दी ऐड किया मैंने इसमें, और आधे से कम थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया हमने, और 1 चम्मच हमने धनिया ऐड किया Friends. और इसमें मैंने Salt ऐड किया मैरिनेशन के लिए, ताकि हमारा जो Salt है वो अच्छे से हमारी सोयाबीन की बरी में बैठ जाए। और अब हम इसमें दो बड़े भर के चम्मच दही का ऐड करेंगे। इस तरीके से बनाकर देखिएगा Friends, बहुत टेस्टी बनती है और एकदम खाने में भी बहुत अच्छी। आप रोटी पराठे सभी के साथ में इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको मैरिनेट किया है और अच्छी तरीके से मसल मसल के पूरा हमारा मसाला हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये, ये recipe बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। और साथ में हम ग्रेवी के लिए जो मसाले हैं वो ऐड कर रेडी कर लेंगे Friends. तो सबसे पहले मैंने अदरक ले लिया था 1 इंच और 8 से 10 लहसुन ले लिए थे। और इसमें हम 1 बड़ा प्याज कट करके ऐड कर देंगे। इससे हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। और अब मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, इसको गर्म करने देंगे Friends. और इसमें मैंने 2 बड़े भर के चम्मच ऑयल का लिया है। आप चाहे तो कम ऑयल भी ले सकते हैं। इसमें क्या सोयाबीन ऑयल सोख लेता है, इसलिए थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डलेगा। अब इसमें मैंने गर्म होने पर Jeera डाल दिया इसमें 1 चम्मच, और जो हमने प्याज और लहसुन ग्राइंड करके रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर दिया। इसको अच्छी तरीके से हम फ्राई होने देंगे। अब ये देखिए थोड़ा थोड़ा हमारा मसाला ट्रांसलूसेंट रेड कलर का हो गया हैगा। तो अब हम इसमें दूसरे मसाले, Dry masale ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले 1 चम्मच धनिया लिया है और 1 चम्मच ही हमने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, गरम मसाला लिया आधे चम्मच, आधे चम्मच हल्दी ली है। और अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा Friend, क्योंकि Dry masale डालते हैं तो तुरंत जलने लगते हैं, इसलिए हम साथ के साथ में इसमें पानी भी डाल देंगे। ये देखिए, और इनको भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे Friends.
ये देखिए हमारा ऑयल रिलीज़ हो गया। अब हम इसमें टमाटर, 1 बड़ा टमाटर कट करके ऐड कर देंगे। चाहे तो आप इसको पीस करके भी ऐड कर सकते हैं, बट जब आप इस तरीके से डालेंगे ना टमाटर, तो एक जो थोड़े से खड़े टमाटर रह जाते हैं तो उसका एक अलग ही टेस्ट आता है। हम टमाटर को गलाने के लिए इसमें नमक भी ऐड कर देंगे Friends. अब हमने जो मैरिनेट करके रखे थे सोयाबीन, वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं और इनको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से फ्राई कर लेंगे और Friends इसको हम पाँच मिनट के लिए थोड़ा सा ढककर पका लेंगे ताकि हमारा मसाले अच्छी तरीके से सोयाबीन में बैठ जाए। और ये देखिए हमारी सोयाबीन की सब्ज़ी बनकर रेडी है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। आप एक बार ज़रूर से बनाकर देखिएगा और मेरी recipe आपको कैसी लगती है Friends ज़रूर से बताइएगा। और जो सोयाबीन होता है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, तो आप हफ्ते में एक आध बार ज़रूर से बना के इसको खाएं। Thanks for watching, thank you.
बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी हुई थी Friends.